दोस्तों, आपके फेवरेट शो barrister बाबू में आगे क्या नजर आ रहा है, क्या कहता है प्रोमो, चलिए बात करते हैं। नमस्कार, आप देख रहे हैं Bollywood Spy. दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, हम देख रहे हैं कि किस तरीके से bondita जो है वो मुकदमे को दोबारा खुलवाना चाहती है। हालांकि दोस्तों, प्रोमो देखकर ऐसा लग रहा है कि bondita ने ये मुकदमा खुलवा भी लिया है और वो अपने स्तर पर तहकीकात, जांच पड़ताल भी कर रही है। जहां दोस्तों देखने को मिल रहा है कि bondita तापुर से भी बात करती हुई नजर आ रही है और वो तापुर से कुछ जानना चाह रही है। जहां तापुर कहती है कि नहीं, मैंने कुछ नहीं देखा, लेकिन ये बोलकर वो घबरा जाती है। दोस्तों, पता नहीं क्यों ऐसा लग रहा है कि क्या कहीं चंद्रचूड़ ने तापुर के साथ ही तो वो गलत काम नहीं किया था जो उसे लग रहा था कि वो bondita के साथ कर लेगा। क्या यही देख लिया था अनिरुद्ध ने? और क्या दोस्तों ये भी लग रहा है अब तो कि क्या तापुर ने गोली चलाई थी जिससे चंद्रचूड़ की जान गई और उसका इल्ज़ाम अनिरुद्ध ने अपने सर पे ले लिया। वहीं दोस्तों देखने को मिल रहा है कि फिर bondita पहुंच जाती है अनिरुद्ध से जेल में मुलाकात करने और उससे सच जानने के लिए। वहां दोस्तों ऐसा लग रहा है कि हमने कुछ दिनों पहले जो प्रोमो में देखा था कि एक औरत की परछाई दिख रही थी, ऐसा लग रहा है कि bondita ही इस तरीके से पहुंची थी और कहीं ना कहीं वो अनिरुद्ध का सच जानना चाहती थी। जहां पर दोस्तों अनिरुद्ध bondita के सवालों पर चुप्पी साध लेता है, जिसे देखकर bondita कहती है कि अब तो मुझे पूरा यकीन हो गया है कि आप बेकसूर हैं और आप किसी अपने को बचाने के लिए ये सब कर रहे हैं। दोस्तों यहाँ पर bondita को भी यही लग रहा है कि अनिरुद्ध जो हैं वो किसी अपने को बचाने के लिए सब कर रहे हैं। हालांकि आपको बता दें, हमने अपनी पुरानी वीडियोस में भी आपको बताया था कि ऐसी बातें चल रही हैं कि शायद तापुर के साथ ही चंद्रचूड़ ने वो गलत काम किया था। तो क्या दोस्तों अनिरुद्ध तापुर को ही बचा रहा है इस पूरे मामले में? क्या तापुर ने गोली चलाई थी जिससे चंद्रचूड़ की जान गई? आपको क्या लगता है दोस्तों, आखिर bondita कैसे अनिरुद्ध को इस मुकदमे से बाहर निकालेगी, कैसे वापस से अनिरुद्ध को एक नई जिंदगी देगी? आपको क्या लगता है? कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अभी के लिए इतना ही, देखते रहिए Bollywood Spy.